हेलो एवरीवन, आप सभी को मैं नमस्कार। मैं Vishwajeet Singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Kashmir saffron gets GI certification. दोस्तों, जो ये सैफरॉन है, केसर, जो कश्मीर में मूलतः उगाया जाता है, जम्मू एंड कश्मीर में, जो इस समय हमारा यूनियन टेरिटरी भी है, केंद्र शासित प्रदेश भी है, ठीक है। तो ये जो वहाँ पे उगने वाला जो केसर है, जिसकी खेती की जाती है, उसको वहाँ के राज्यपाल ने GI certification इस बार दिया है। तो GI certification होता क्या है, ठीक है, इसको किसी भी प्रोडक्ट के लिए अगर जिस प्रोडक्ट को मिलता है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, ठीक है, उसकी वैल्यू क्यों बढ़ जाती है, क्या होता है, उसके बाद के क्या चेंजेस आते हैं, उसके बारे में जानेंगे। और किसी भी प्रोडक्ट के लिए GI certification क्यों बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है, अगर जिस प्रोडक्ट को मिला तो उसकी वैल्यू क्यों बढ़ जाती है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे। और केसर को ही क्यों मिला GI certification और इतने टाइम बाद क्यों मिला। दोस्तों, आपको मैं बता दूं तो बहुत टाइम से केसर को GI certification देने की बात की जा रही थी, ठीक है, कि केसर को GI certification मिलना चाहिए, क्योंकि विश्व भर में जो केसर पाए जाते हैं, अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर केसर उगते हैं, उसमें सबसे सर्व सर्वश्रेष्ठ, मतलब सबसे नंबर वन जो केसर होता है वो कश्मीर का होता है, हमारे जम्मू एंड कश्मीर का होता है। तो जो कश्मीर के सैफरॉन को GI certification मिला, एक बहुत बड़ा मतलब स्टेप है वो गवर्नमेंट गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, सरकार के द्वारा बहुत बड़ा स्टेप है। तो आज हम इसके बारे में जानेंगे GI certification होता क्या है, ठीक है, इसकी क्यों ज़रूरी है, और किसी भी प्रोडक्ट का GI certification कितने समय तक वैलिड रहता है, इसके लेने का प्रोसेस क्या है, ठीक है, कौन दे सकता है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। सबसे पहले दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट ये रहने वाली है कि अगर अभी तक आपने हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर जाके हमें फॉलो करें, जिससे आने वाले समय में जो भी वीडियो रिलेटेड अपडेट हो या आपके कोई भी क्वेश्चन आप वहाँ पे हम पुटअप कर सकते हैं। आप हमें फेसबुक, Instagram, Twitter पे फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जो हमारा ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको हर वीडियो की पीडीएफ अवेलेबल है। आप हमारे ब्लॉग Blogger पे पढ़ सकते हैं। साथ साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि आप हमारे YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे हम अपने आने वाले समय में जो भी आपको मदद कर सके, जिस तरीके से भी मदद कर सके वो कर सकें हम। इन सभी का जो लिंक है दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, तो ज़रूर एक बार विजिट करें और फॉलो ज़रूर करें। स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं Kashmir saffron gets geographical indication tag, ठीक है। Indication tag, geographical indication tag क्या होता है, इसी को हम gi tag के नाम से भी बोलते हैं। ये फुल फॉर्म है, gi tag का फुल फॉर्म है, ठीक है। अब जो कश्मीर का जो सरकार है, एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ की, सैटरडे को उन्होंने क्या किया, एक फैसला लिया जिसमें geographical indication दिया गया, ठीक है, किसको, सैफरॉन को, जो कश्मीर वैली में उगाई जाती है। स्पेशली पूरे भारत की saffron की बात नहीं की जा रही है, पूरे भारत में जो केसर उगते हैं कहीं कई जगह पे उगते हैं उनकी बात नहीं कर रही, स्पेशली जो केसर जो कश्मीर में उगाया जाता है, कश्मीर वैली में उगता है, उसकी बात कर रहे हैं। पहली बात ये, भारत में हर जगह पे नहीं उगता है, ठीक है, जहाँ पहाड़ी इलाका है वहीं पर उगता है। तो कश्मीर में स्पेशली केसर की खेती की जाती है, सैफरॉन की खेती की जाती है।
और यहाँ पे केसर की खेती करने जब उन्होंने मतलब जो एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ का जो उन्होंने दिया इसको जियोग्राफिकल टैग दिया, ठीक है, तो इसका मेन रीज़न क्या था कि जो सैफरन है उनका जो मतलब जो लैंड है धीरे धीरे कम होता जा रहा है, ठीक है। जैसे मान लो पहले ज़्यादा ज़मीन पे खेती होती थी सैफरन की, अब धीरे धीरे ज़मीन भी कम हो रही है और खेती करने वाले लोग भी कम हो रहे हैं, ठीक है, जिसके कारण से जो केसर है वो अपनी पहचान खोता जा रहा है और उसकी जो प्रोडक्शन है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, ठीक है। तो जिसके कारण से ही इसको दिया गया है gi certification. अब gi certification मिलने के बाद क्या हुआ कि जो लोग होंगे, जो किसान होंगे, वो बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट करेंगे कि मुझे भी इसमें खेती करना है, मुझे भी इसमें भाग लेना है, और वो भी खेती करेंगे, जिससे क्या होगा कि जो सैफरन है उसकी ग्रो बढ़ेगी, ठीक है, उसका पैदावार बढ़ेगा और पूरे विश्व भर में ये प्रसिद्ध होगा, ठीक है, जिसके कारण से ये दिया गया है, ठीक है, gi certification. और आगे भी बात करते हैं gi certification की और क्या क्या चीज़ें होती है। दोस्तों इस न्यूज़ को कई सारे न्यूज़पेपर ने भी कवर किया है, चाहे आप द हिंदू की बात करो, चाहे टाइम द इंडियन एक्सप्रेस की बात करो, एनडीटीवी की बात करो, कई सारे न्यूज़ एजेंसीज ने इसको कवर किया है। तो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। और अगर आप किसी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो तो उसमें अक्सर इस तरह के current affair से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। gi tag बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हर साल कुछ ना कुछ नए gi tag जुड़ते हैं, कुछ ना कुछ नए पुराने gi tag हटते हैं, ठीक है। तो gi tag के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो इस बार का जो नया gi tag है जो सैटरडे को जम्मू कश्मीर के सरकार जो वहाँ की गवर्नर है उनको द्वारा जोड़ा गया, वो सैफरन हो जाता है, ठीक है। आगे बात करते हैं तो जो वहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है, जी सी मुमरेन, ठीक है, यहाँ पे जो गवर्नर है गिरीश चंद्र मुमरेन करके जो गवर्नर है वहाँ के फर्स्ट गवर्नर माने जाते हैं, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर अभी कुछ समय पहले ही केंद्र शासित प्रदेश में बदला, ठीक है, तो उसके बाद इनको गवर्नर बनाया गया। तो उनके द्वारा फर्स्ट मेजर स्टेप माना जा रहा है जो सैफरन को और उसके प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, प्रोडक्ट्स को बढ़ाने के लिए जम्मू कश्मीर वैली के जो अंदर पाया जाता है उसे वर्ल्ड मैप पर ऑथेंटिकेशन दिलाने के लिए, पहचान दिलाने के लिए पूरे विश्व में ये gi tag दिया गया। अब जो gi tag देने के बाद क्या होता है कि पूरे विश्व भर में उसका एक अलग नंबर, एक अलग पहचान हो जाता है कि भाई ये gi certification मिला हुआ है। gi certification मिलता क्यों है? तो कोई भी प्रोडक्ट को स्पेशल पहचान देने के लिए कि ये बंदा स्पेशल है, वीआईपी है, ठीक है, ये इस जगह से बिलोंग करता है, इसकी ये खासियत है और ये यहीं पर मिलता है और कहीं नहीं मिलता, इस कारण से gi certification मिलता है इसे, ठीक है। अब सपोज करो आप अगर कोई चीज़ लेने जाते हो, सपोज करो आपने बनारसी साड़ी ली, ठीक है, बनारसी साड़ी को भी gi tag certification मिला हुआ है, ठीक है, gi certification gi tag मिला हुआ है बनारसी साड़ी को भी। तो बनारसी साड़ी में क्या है, बनारसी साड़ी क्या लंदन में जाके खरीद सकते हो? हाँ खरीद सकते हो, बट ऑनलाइन, ऑनलाइन भी हो जाएगा कहाँ से, तो ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से भी जाएगा तो बनारस से ही बनकर लंदन में सप्लाई होगा, ठीक है, या फिर बनारस से बनकर दिल्ली में सप्लाई होगा, कहीं भी। पर जो उसका मेन रीज़न है, जो मेन जहाँ पे वो बना, जहाँ पे उसका जन्म हुआ, कहाँ था, बनारस था, ठीक है। तो सेम इसी तरह जो कश्मीर वैली के सैफरन को जो gi tag मिला है, gi certification मिला है, इसमें क्या है कि जो कश्मीर वैली में उगने वाले जो केसर है सिर्फ उन्हीं को वो GI certification है, ना कि कहीं भी वो मिल रहा उसको मिल गया। ऐसा पूरे केसर को नहीं मिला है, सिर्फ कश्मीर वैली में उगने वाले चीज़ों को मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर आगे बात करते हैं GI certification से क्या होगा। तो ये जो केसर को GI certification मिला है तो यहाँ के जो गवर्नर है उनका मानना है कि इससे क्या होगा कि इनका जो एक्सपोर्ट मार्केट होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट मार्केट में बहुत ज़्यादा इसका बढ़ जाएगा, ठीक है। रुतबा मतलब जो एक्सपोर्ट मार्केट में इसकी जो मार्केट वैल्यू है वो बढ़ जाएगी। अब ज़्यादा देश इसकी डिमांड, पहले भी देश डिमांड करते थे, बहुत सारे कंट्रीज़ में इसको सप्लाई किया जाता था, ठीक है। पर क्या होता था कि इसकी उतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं थी क्योंकि इसकी कोई खुद की पहचान नहीं थी। अब GI certification मिलने के बाद क्या हो गया कि एक प्रॉपर पहचान बन गया कि भाई ये जो सैफरॉन है ये कश्मीर वैली के हैं और ये इसका GI certification है, ठीक है, जिसके कारण से इसकी जो एक्सपोर्ट मार्केट में जो वैल्यू है वो बढ़ जाएगी। साथ साथ दोस्तों जो फार्मर हैं, जो पहले अभी मैंने जैसे बताया था आपको कि पहले मान लो इतनी ज़मीन पर खेती की जाती थी, अब लोग कम हो चुके हैं, इसमें पैसे कम है और इसका उतना ज़्यादा पहचान भी नहीं है, इतना ज़्यादा वो कोई खरीदता भी नहीं है क्योंकि बहुत महंगा मिलता है, बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है। तो क्या कर, लोग कम हो गए तो अब खेती कम जगह में करते हैं, इतनी सी खेत में ही कर रहे हैं मान के चलो। तो अब फार्मर को अगर पैसे मिलेगा तो नए फार्मर भी जुड़ेंगे, जिससे खेती बढ़ेगी, प्रोडक्शन बढ़ेगा, ठीक है, इसके वैल्यू बढ़ेगी, सब कुछ बढ़ेगा, ठीक है। जिसके कारण से क्या होगा, फार्मर को एक अच्छा प्राइस मिलेगा, अच्छा कीमत मिलेगा, और अच्छी कीमत मिलेगा तो लोग अपने आप ही इसकी खेती करेंगे। तो इसको देखकर भी जो जम्मू कश्मीर के गवर्नर हैं उन्होंने ये फैसला लिया कि इसे GI certification देना चाहिए, ठीक है। आगे बात करते हैं तो दोस्तों जो केसर होता है कुछ इस तरह का दिखता है, ठीक है, केसर इस तरह का कुछ दिखता है। देखो यहाँ पे खेतों में इस तरह से उगते हैं केसर, ठीक है। अब होता क्या है, जैसे ये फूल है, ठीक है, सारे फूल दिख रहे हैं आपको, ये फूल, ये फूल, तो इन फूलों के अंदर में जो इस तरह की पंखुड़ियाँ ऐसे ऐसे होती है ना, ये मान लो ये फूल है पूरा ऐसे, इसके अंदर में ऐसे ऐसे जो निकल रही होती है यही केसर होता है। इसी को तोड़ा जाता है, सूख जाता है जब हल्का ना, तो उसको तोड़ के यही केसर बनता है। दूध दूध में डालकर पिया जाता है, बहुत सारे, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है और बहुत महंगा भी मिलता है साथ साथ, ये भी बताऊँ तो मैं आपको, ठीक है। अब आगे बात करते हैं तो केसर जो है वर्ल्ड के अंदर में सबसे ज़्यादा जो केसर उगता है ईरान के अंदर में उगता है। इंडिया जो है दूसरे नंबर पर आता है, बहुत ज़्यादा क्लोज कॉम्पिटिटर है ईरान का केसर के मामले में, ठीक है। केसर ईरान में सबसे ज़्यादा उगता है, लार्जेस्ट प्रोडक्शन का प्रोड्यूसर है केसर का ईरान, ठीक है। साथ साथ ये Kashmir saffron का क्या है, मार्केट के अंदर में एक अलग पहचान है, लोग इसको खरीदते हैं क्योंकि इसका जो अलग टेस्ट है, अलग सब कुछ है, डिफरेंट है, बाकी केसरों से डिफरेंट है। इसके कारण से इसके अगर gi tag मिलने से क्या होगा, इसका ग्रोथ जल्दी होगा, ठीक है, इसकी वैल्यू ज़्यादा जल्दी बढ़ेगी और मार्केट में एक अलग पहचान बनेगी। और पहले से इसकी पहचान है कि Kashmir saffron है, कश्मीरी, कश्मीर वैली सैफरॉन है, ठीक है, कश्मीरी सैफरॉन है, जिसके कारण से लोग इसको ज़्यादातर खरीदते हैं, ठीक है। बाकी कंट्रीज़ के सैफरॉन उतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं रखती जितना ये रखता है, तो उसके कारण से अगर gi tag मिला भी तो इसकी और ज़्यादा वैल्यू बढ़ जाएगी। साथ साथ दोस्तों ये दुनिया का एकमात्र ऐसा केसर है जो 1600 मीटर से 1800 मीटर के समुद्र तल से ऊपर ऊंचाई पर उगाया जाता है, ठीक है। अब सोचो समुद्र तल ये है, इसे 1600 मीटर या 1800 मीटर ऊपर केसर उगाया जा रहा है। ये दुनिया का पहला ऐसा केसर है, जो जो ईरान में भी उगता है उस तरह से नहीं उगते, पर इतना ऊंचाई पर उगने वाला केसर पहला केसर है, जिसके कारण से इसकी और ज़्यादा वैल्यू है, ठीक है। और इसकी जो विशेषता है, जो इसकी खासियत है, वो दुनिया भर में अलग अलग किस्मों में नहीं पाई जाती है, अलग अलग किस्मों से बाकी किस्मों से एकदम अलग करता है, इसे डिफरेंट बनाता है, जिसके कारण से इसकी वैल्यू बढ़ जाती है। और भी अगर हम बात करें कि Geographical indication होता क्या है, gi tag है क्या, gi tag होता कैसे, कहते किसे हैं, तो gi tag अथवा उस वस्तु की पहचान, ठीक है, मतलब किसी वस्तु की पहचान एक तरह से, मतलब पहचान पत्र सुना है ना, किसी वस्तु के लिए, आपके लिए पहचान पत्र होता है, आधार कार्ड होता है जिसमें आपका नाम, डेटा वेटा सब कुछ लिखा होता है, तो सेम इसी तरह से gi tag होता है किसी विशेष चीज़ों के लिए। अब देखो, उत्पादन को किसी वस्तु या उत्पादन को दिया जाता है, किसी विशेष क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता है, जो किसी विशेष क्षेत्र से आता है कि सिर्फ वहीं पर पाया जाएगा, उसके अलावा कहीं नहीं पाया जाएगा, ठीक है। अथवा किसी विशेष स्थान पर पाया जाता है, क्षेत्र हो, स्थान हो, ठीक है, उसका मूल स्थान वही हो, किसी अलग जगह पर मिलता हो, एकदम वहीं पे मिलेगा, दूसरी जगह नहीं मिलेगा। अगर आप बनारसी साड़ी की बात कर रहे हो तो सिर्फ बनारस में ही बनारसी साड़ी मिलती है, ठीक है, दिल्ली में नहीं बनती बनारसी साड़ी, सिर्फ बनारस में ही बनती है, ठीक है। उसी तरह आप नागपुर के संतरे की अगर बात करो, नागपुर का संतरा, तो नागपुर का संतरा क्यों, मतलब नागपुर में ही बनता है, मतलब उगाया जाता है, और उसका जो टेस्ट है बाकी अलग-अलग स्टेट में भी जो संतरे उगते हैं उससे अलग है, बाकी संतरों से अलग है, जिसके कारण से इसको GI certification मिला हुआ है। तो मतलब किसी अलग स्टेट, किसी अलग जगह को दिखाता हो, वहीं पर सिर्फ मिलता हो, उसके कारण से इसको GI certification मिलता है, उसको खासियत उसकी बनाए रखने के लिए, उसको एक अलग पहचान देने के लिए। GI certification अब मिलता किस किस को है, तो कृषि उत्पादक, अगर कोई भी कृषि उत्पादक वस्तु हो, प्राकृतिक वस्तु हो, निर्मित वस्तु हो, ठीक है, मान लो अब कोई भी प्राकृतिक वस्तु भी है, ठीक है, जो अपने आप बनी हुई है उसको भी मिलेगा, या कृषि की खेती करके जो उगाया जा रहा है अगर और एकदम अलग है उसको भी मिल सकता है, ठीक है। जैसे बिहार में एक चावल उगता है, ठीक है, वो चावल सिर्फ बिहार में ही पाया जाता है, जिसके कारण से वहाँ पर उसको है। मगही पान, पान है कहेगा मगही पान, जो बिहार में उगाया खाया जाता है, ठीक है, और बिहार में ही सिर्फ मगही पान मिलता है, तो जिसके कारण से उसको GI certification मिला हुआ है, ठीक है। जो और निर्मित वस्तु है, कोई भी बनाई हुई वस्तु है, कई कई सारे जैसे पेंटिंग हो जाते हैं, ठीक है, जैसे कश्मीरी पसीना शॉल है, पश्मीना शॉल, तो इनको भी जो चद्दर जैसी होती है वो उसको भी मिला हुआ है, तो GI certification. तो ये इस तरह से चीज़ें होती हैं। आप चाहे खेती करके लाओ, प्राकृतिक वस्तु हो चाहे निर्मित हो, इनको GI certification मिल सकता है। और एक GI certification का जो पंजीकरण होता है वो 10 वर्ष के लिए वैध होता है, 10 वर्ष तक वो चलता है, ठीक है, 10 वर्ष बाद उसको रिवेन्यू करवाना पड़ता है, ठीक है। और आप कुछ और भी ज़रूरी GI certification देखोगे तो दार्जिलिंग के चाय, तिरुपति के लड्डू, ठीक है, कंगड़ा पेंटिंग, ठीक है, कांगड़ा पेंटिंग, नागपुर संतरा, कश्मीरी पश्मीना, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो ये रहने वाला है आपसे कि कश्मीरी मतलब कश्मीर के और भी कोई GI certification टैग है क्या। मैंने केसर बता दिया, यहाँ पे पश्मीना शॉल बता दिया। अब और भी आपके पास अगर है किसी के बारे में कि कश्मीर में इस प्रोडक्ट को भी, इस वस्तु को भी GI certification मिला हुआ है, तो वो ज़रूर कमेंट करके बताएं, ठीक है। आगे देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो इसका GI certification होता है कुछ इस तरह से दिखता है, ठीक है। जो GI certification होता है आपका कुछ इस तरह से दिखता है। ये पूरा सर्टिफिकेट एक तरह का, ठीक है, जिसमें पूरा प्रोडक्ट का नाम, वैली कहाँ पे बनता है, कहाँ पे क्या है, किस कैटेगरी में आता है, वो सारा कुछ लिखा होता है। इस तरह से सर्टिफिकेशन मिल जाता है। दस साल के लिए वैलिडिटी होती है, दस साल बाद वापस से रिन्यू करवाओ। जो जीआई लोगो होता है, स्लोगन होता है, उसका कुछ इस तरह से GI certification का लोगो स्लोगन होता है, जिसमें अतुल्य भारत की अमूल्य निधि इसका स्लोगन है, ठीक है। और ये लोगो है जो आपने ऊपर थंबनेल में भी देखा होगा। आगे बात करें तो दोस्तों इस वाले पेज के अंदर में आप देख पाओगे अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरह के चीज़ों के बारे में बता रखा है कि कहाँ पर क्या उगाया जाता है, ठीक है, कहाँ पर क्या चीज़ है, ठीक है, आ, कौन से किसको कहाँ पर कौन सा सर्टिफिकेट मिला हुआ है, ठीक है। जैसे देखो मगही पान में जो बता रहा था आपको, मगही पान बिहार के अंदर में मगही पान है, ठीक है। तो इस तरह से ये सारा हैगा। तो अलग-अलग स्टेट्स का हैगा, आप इसको जूम करके देख सकते हो सही से, ठीक है। आपको पीडीएफ जो है टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएगा, वहाँ पे जूम करके आप अच्छे से पढ़ सकते हो कि किस स्टेट को कौन सा GI certification मिला हुआ है, ठीक है। तो वीडियो दोस्तों कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं, और भी इसी तरह के वीडियो से पाने के लिए, देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब जरूर करें, और हमारे जो वीडियो का लिंक है वो अपने दोस्तों तक शेयर करें, हमारे चैनल का लिंक दोस्तों तक शेयर करें। और डिस्क्रिप्शन में दोस्तों सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक दिया हुआ है, तो एक बार जाके ज़रूर विजिट करें और उससे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाले समय में जो भी वीडियो रिलेटेड अपडेट होगा आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। Thank you for watching me, thank you for listening me friends, bye bye, all the best.